सो ही हेलो दोस्तों, welcome back to our own channel. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं hornbill बुक का लास्ट चैप्टर यानी कि silk road, written by Nick Middleton. तो अगर हम इस चैप्टर के ऑथर के बारे में बात करें तो वो एक फिजिकल ज्योग्राफर है जिन्होंने मोर देन 50 कंट्रीज को ट्रैवल कर लिया है। तो इस चैप्टर में वो हमें एक ऐसी अपनी जर्नी के बारे में बताते हैं जो इन्होंने टेक किया था थ्रू silk road. अब ये एक टर्म आता है silk road, तो ये क्या होता है? तो silk road उन लैंड रूट को कहा जाता है जो कि कनेक्ट करता है East Asia to South East Asia, South Asia to Persia and so on. तो इन्हीं रूट में से एक रूट में उन्होंने ट्रैवल किया था। तो यहाँ पे वो बताते हैं कि उनकी जो जर्नी थी वो कैसी रही थ्रू that route. अब पर्पस क्या था उनका, मीन्स कि उन्होंने यहाँ से ट्रैवल क्यों किया। तो बेसिकली वो ये जानना चाहते थे कि ये जो माउंट कैलाश है एंड मानसरोवर लेक है वो क्यों इतनी फेमस है अपने स्पिरिचुअल क्वालिटीज के लिए, और वो इस चीज को खुद एक्सपीरियंस करना चाहते थे। एंड सेकेंडली वो माउंट कैलाश पे जाके कोरा परफॉर्म करना चाहते थे। अब ये कोरा क्या होता है? तो कोरा एक तरह का बुद्धिस्ट रिचुअल होता है जो कि लोग परफॉर्म करते हैं। तो अब सबसे पहले मैं आपको इस चैप्टर का एक ब्रीफ summary दे देता हूँ जिससे आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि इस चैप्टर में होता क्या है। तो अब ऑथर यहाँ पर बताना स्टार्ट करते हैं कि उन्होंने अपनी जो जर्नी है वो कैसे स्टार्ट किया। तो इनके साथ था इनका एक दोस्त जिसका नाम था डैनियल और इनके एक गाइड। तो ये लोग बहुत अच्छे अच्छे I mean woollen clothes को लेकर के गाड़ी में ट्रैवल कर रहे होते हैं। तो फिर ये हमें बताते हैं कि इनके जो गाइड है जिनका नाम होता है सीतन, वो इनसे कहते हैं कि वो एक ऐसे रास्ते से उनको लेके जाएंगे जहां पर से उनको एकदम मिनिमम प्रॉब्लम होएगी और अगर रास्ते में बर्फ नहीं पड़ती है तो वो टाइम पे वहां पर पहुंच जाएंगे। एंड जैसे ही ये लोग अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं इनको बहुत सारी ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल साइट्स नजर आती है, बहुत सारे ट्राइब्स के लोग, नोमैडिक ट्राइब्स के लोग उनको दिखते हैं और फिर वो ऐसे ही बहुत सारे ब्यूटीफुल नज़ारे को देखते हुए क्रॉस करते हैं। अब ये जब जा रहे होते हैं तो इनके रास्ते में बर्फ पड़ जाती है और ये बहुत ही अनएक्सपेक्टेड चीज होता है। तो वो लोग इस चीज को एकदम एक्सपेक्ट नहीं करते और इनफैक्ट उनके गाइड भी उनसे ये कहा था कि इस रोड से उनको बहुत मिनिमम प्रॉब्लम होगी। अब यहाँ पर क्योंकि बर्फ पड़ गया है तो रोड बहुत स्लिपरी हो गए हैं। अपार्ट फ्रॉम this अब जैसे जैसे ये लोग आगे बढ़ रहे थे, मींस ग्रेटर एल्टीट्यूड में पहुंच रहे थे, ऊंचाई में पहुंच रहे थे, तो इनके जो रोड है वो बहुत ही शार्प और घुमावदार होने लगे। क्योंकि आपको पता होगा कि माउंटेन एरियाज में जो रोड होते हैं वो एकदम प्लेन नहीं होते हैं, उसमें बहुत सारी ट्विस्ट एंड टर्न्स होती है और वो काफी ज्यादा घुमावदार भी होती है। तो ये इनके लिए एक और प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है क्योंकि जब इनकी गाड़ी को एक शार्प टर्न लेना था तब इनको और इनके दोस्त डैनियल को उस गाड़ी से उतरना पड़ता और सीतन फिर उस गाड़ी को बहुत ही केयरफुली, बहुत ही ध्यान से आगे बढ़ाते हैं और टर्न लेते हैं। वो गाड़ी से बाहर इसलिए निकल जाते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि जब कोई आदमी ड्राइव कर रहा होता है वो भी इतने इंटेंस सिचुएशन में, तो उनके ऊपर बहुत सारा बर्डन होता है। और यहाँ तो सिचुएशन और भी ज़्यादा खराब है क्योंकि पहले ही से वो बहुत हाइट पे है और रोड बहुत स्लिपरी हो रही थी एंड जो गाड़ी है उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो इसीलिए वो लोग दोनों उतर जाते हैं ताकि जो ड्राइवर है वो आराम से कंसंट्रेट करके गाड़ी को चला पाए और उसके ऊपर से थोड़ा सा भार, थोड़ा सा बर्डन हल्का हो जाए। अब आगे जाके क्या होता है वो बताते हैं कि इतनी ज्यादा ठंड होती है कि उनकी गाड़ी का जो फ्यूल टैंक होता है उसके अंदर जो फ्यूल है वो वेपराइज होना स्टार्ट हो जाते हैं एंड ताकि लीकेज ना हो तो वो उसके ढक्कन को भी खोल देते हैं ताकि जो वेपराइज्ड फ्यूल है वो उड़ जाए और वहां पर कोई भी लीकेज का चांस ना बने। अब कुछ टाइम बाद वो हमें ये बताते हैं कि इनके जो दोस्त डैनियल है वो वापस लहासा चले जाते हैं। लहासा वो जगह है जहाँ से इन्होंने अपना जो जर्नी है उसको स्टार्ट किया था। फिर ये दोनों यानी कि हमारे गाइड और निक मिडल्टन, ये दोनों जाते हैं, होर पहुंचते हैं। अब सिर्फ ये दोनों क्यों बचते हैं क्योंकि डैनियल वहां पर वापस चला जाता है। और फिर ये हमें होर के बारे में बताते हैं कि उनको वो जगह बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है क्योंकि वहां पर ना ही कोई अच्छा वेजिटेशन होता है और ना ही कुछ अच्छा सा अट्रैक्शन पॉइंट। देन फिर वो लोग अगले दिन पहुंचते हैं डार्चिन। फिर डार्चिन के बारे में इन्होंने बताया कि डार्चिन भी उनको उतना ज्यादा पसंद नहीं आता है, वो भी होर के ही जैसा होता है, वहां पर भी कुछ भी अच्छा सा नहीं होता है एंड वहां पर बहुत सारा पाइल्स ऑफ रिफ्यूज रखे हुए थे। पाइल्स ऑफ रिफ्यूज यानी कि वो सारी चीजें जो किसी काम की नहीं होती है, बस ऐसे वहां पर रख दिया जाता है, फेंक दिया जाता है। एंड वहां का जो टाउन था वो भी बहुत डल सा था, बहुत अनटाइडी सा था एंड उनको वहां रुकना तो था ही, बट उस रात जब वो सो रहे थे तो उनको नींद नहीं आती है क्योंकि इसके दो रीजन थे। एक तो उनको साइनस हो गया था जो उनको प्रॉब्लम थी एंड दूसरा वहां पर बहुत ज़्यादा ठंड थी जिसके भी कारण उनको नींद नहीं आती है और उनको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। तो पूरी रात वो बहुत परेशानी में रहते हैं और उनको नींद नहीं आती है। अब यहाँ पर सिचुएशन खराब हो गया था इतना कि अगले सुबह सीजन को इनको यहाँ पर डॉक्टर के पास लेके जाना पड़ता है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग सीजन इन्हें डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो डॉक्टर उन्हें दवाई देते हैं और बताते हैं कि उतनी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, कुछ भी उतना सीरियस नहीं है। आपके साथ पहली बार ऐसा हुआ है कि आप इतने एल्टीट्यूड पे आए हो, इतने हाइट पे आए हो जहाँ पे इतनी ठंड है, ऑक्सीजन की मात्रा कम है, तो इस वजह से आपको प्रॉब्लम हुई। तो इसके बाद हमारे जो डॉक्टर है वो उनको दवाई देते हैं और उसके बाद वो चैन से सो पाते हैं। अब अगले दिन क्या होता है, जो सीतन है जो उनके गाइड होते हैं वो भी उनको छोड़ के चले जाते हैं। अब क्यों? क्योंकि वो एक लोकल गाइड थे और उनको बाकी टूरिस्ट को भी लाने जाना था, उनको अपने बिजनेस से मतलब था। तो अब बचे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ हमारे ऑथर। तो ऑथर को यहाँ पे काफी ज्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उनके जो दोस्त थे डैनियल वो पहले ही उनका साथ छोड़ दिए थे और वो वहां पर अकेले पड़ गए थे और अब उनको बहुत ज्यादा परेशानी होने वाली थी कि वो कैसे ट्रैवल करेंगे, कैसे अपना जर्नी को कंप्लीट करेंगे और उनको माउंट कैलाश भी जाना था कोरा को परफॉर्म करने के लिए, तो वो सब चीज़ कैसे होगा, वो अकेले कैसे करते, उनको किसी न किसी का साथ चाहिए था। तो फिर वहीं पे जब वो एक लोकल कैफे में जाते हैं कॉफ़ी पीने के लिए तो वो वहाँ पर सोचते हैं कि उनको एक बंदा चाहिए था जिसके साथ वो अपनी जो जर्नी है उसको कंप्लीट कर सके, जो इंग्लिश बोल सके, क्योंकि हमारे ऑथर निक जो है वो एक ब्रिटिश फिजिकल ज्योग्राफर है और इंग्लिश में वो कम्युनिकेट करना चाह रहे थे, अदरवाइज वो लोगों से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, तो इंग्लिश उनके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो जब वो वहां पर कॉफी पी रहे थे तो वहां पर एक बंदा आता है जिसका नाम होता है नोरबू।
मैं आपको बता दूं कि नोरबू भी एक फॉरेनर होता है जो कि वहां पर रिसर्च वर्क के लिए आया होता है। एंड जब इन्होंने आपस में बात करी तो हमारे ऑथर को लगता है कि हाँ, मैं इस इंसान के साथ अपना जो जर्नी है उसको कंप्लीट कर सकता हूँ, क्योंकि नोरबू को भी अपनी जो रिसर्च है जो माउंटेन से रिलेटेड है एंड कोरा प्रैक्टिस है, तो इसको इसके बारे में लिखना है, रिसर्च वर्क करना है एंड मुझे भी इसको परफॉर्म करना है, तो हम लोग साथ में जा सकते हैं। और फिर ये आपस में बात करके ये डिसाइड कर लेते हैं कि अब ये दोनों साथ में अपना जो जर्नी है वो करेंगे। तो ये था एक ब्रीफ आइडिया जो कि हमारे चैप्टर में होने वाला है। तो अब हम डिस्कस करेंगे इस पूरे चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमें बताई गई है वो कौन सी है। तो सबसे पहले ऑथर हमें बताते हैं कि उनकी जो जर्नी है वो रावू से स्टार्ट होती है एंड मीनवेल जब वो रावू में होते हैं तो उनकी एक फ्रेंड होती है या फिर वाइफ होती है जिसके बारे में कुछ भी बताया नहीं गया है कि वो कौन है, उनसे ऑथर का क्या रिलेशन है, बट उनका नाम होता है लामू। तो लामू के बारे में उतना तो नहीं बताया गया है, बट इतना जरूर बताया गया है कि एक बार ऑथर उनसे कहते हैं कि उनको जो माउंट कैलाश है वहां पर जाना है और वहां पर कोरा परफॉर्म करना है। तो लामू ने उनसे ये बात कही थी कि जब आप वहां पर जाओगे तो वहां पर आपको बहुत सारे वार्म क्लोथ्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ऑफकोर्स वो एक बहुत ठंडी जगह है। एंड जब वो अपनी जर्नी को स्टार्ट कर रहे होते हैं, वहां से फेयरवेल ले रहे होते हैं, तब लामो ने इनको एक लॉन्ग शीप स्किन कोट को गिफ्ट किया था। तो ऐसे जो उनकी जर्नी है वो स्टार्ट होती है फ्रॉम रावू टू उनका डेस्टिनेशन क्या था, माउंट कैलाश। एंड जैसे वो लोग निकलते हैं तो उनको बहुत सारी ब्यूटीफुल चीज नजर आती है, जिनमें से एक थे ड्रुकबाज। ड्रुकबाज क्या होते हैं, तो ये होते हैं नोमैडिक ट्राइब्स। अब आपको तो पता ही होगा कि हिली एरिया में, फॉरेस्ट एरिया में बहुत सारे नोमैडिक ट्राइब्स, अलग अलग ट्राइब के पीपल रहते हैं। तो उन्हीं में से एक होते हैं ड्रुकबाज, जो कि अपने फ्लॉक्स के साथ जा रहे होते हैं, मतलब कि कैटल्स के साथ जा रहे होते हैं। एंड जो ड्रुकबाज है वो भी इनके तरफ देख रहे थे, इनकी गाड़ी को स्टेयर कर रहे थे। इन्होंने फुली कवर्ड कपड़े पहन रखे थे, पूरे के पूरे ये लोग रैप्ड थे एंड वो लोग इनके तरफ देख रहे थे एंड ओकेशनली इनके तरफ वेव भी कर रहे थे। देन फिर ऑथर हमें बताते हैं कि उसके बाद इन्होंने क्रॉस किया फ्रॉम तिबेतियन टेंट एंड उन लोगों के पास काफी सारे टिबेटियन मैस्टिफ्स थे, मीन्स की तिबेतियन डॉग्स। एंड जब इनकी जो कार है वो उनके टेंट से क्रॉस कर रही होती है तब इनके जो डॉग्स है वो काफी ज्यादा अलर्ट हो जाते हैं, एकदम अटैक के मोड में हो जाते हैं। तो एक तरह से वो अपने टेंट्स को प्रोटेक्ट कर रहे थे और कुछ हद तक उन्होंने चेज भी किया। देन फिर वो हमें बताते हैं कि जब इनके रास्ते में स्नो पड़ जाती है तो वो चीज काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग और काफी ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था एंड उसके कारण उनको काफी सारी प्रॉब्लम भी झेलनी पड़ी, जो कि हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। देन फिर वो हमें ये भी बताते हैं कि जब वो आगे बढ़ते हैं तो वो लोग पहुंच जाते हैं 5210 मीटर्स अबव सी लेवल, जिसके कारण होता क्या है, एक तो उनको बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगता है because of atmospheric pressure and दूसरा चीज़ ये होता है कि उनके फ्यूल टैंक में जो फ्यूल मौजूद है वो वेपराइज होने लग जाता है एंड ताकि लीकेज ना हो तो इन्होंने अपने फ्यूल टैंक के लिड को भी खोल दिया ताकि जो फ्यूल है जो वेपराइज हो रहा है वो इवेपोरेट हो जाए और कोई भी लीकेज का चांस ना बने। फिर ये लोग पहुंचते हैं होर, जो कि एक जगह का नाम है जहां पर इन्होंने अपने जो गाड़ी के फ्लैट टायर्स है उसको चेंज करवाया, रिप्लेस करवाया। एंड यहाँ पर क्या होता है, उनके जो दोस्त है डैनियल वो वापस चले जाते हैं, तो वो एक ट्रक से लिफ्ट मांग के ल्हासा के तरफ वापस चले जाते हैं। एंड फिर यहाँ हमें ऑथर बताते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम होती है, उनको अकेलापन लगने लगता है एंड फिर वो हमें होर के बारे में बताते हैं कि वो जगह उनको पसंद नहीं आती है, वो बहुत ही डल और ड्राई होता है। कई सालों के रिफ्यूज यहाँ पर वैसे ही पड़े हुए थे, जिसके कारण ओवरऑल जो एक्सपीरियंस था वो बड़ा खराब था। एंड उस चीज़ से उनको काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट मिलता है, क्योंकि जब उन्होंने बहुत सारे अकाउंट्स पढ़े थे उस जगह के बारे में कि वो जगह का रिव्यूज़ देखा था उन्होंने, तो उनको बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस लगा था कि वहाँ जाकर के वो इंजॉय करेंगे। बट क्योंकि वो जगह उनकी एक्सपेक्टेशन को मीट नहीं करती है तो वो काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड भी हो जाते हैं। डिसअपॉइंटेड भी नहीं, बेसिकली वो डिसहार्टेंड हो जाते हैं। देन इसके बाद वो हमें बताते हैं कि जब वो होर पार करते हैं तो वो पहुंचते हैं डार्चेन। अब डार्चेन के बारे में भी उन्होंने ये बताया कि वो भी जगह ठीक सिमिलर होर के जैसा है, उनको वो जगह पसंद नहीं आती है। तो ये हमें बताते हैं कि ये एक गेस्ट हाउस में रुकते हैं, कहाँ, डार्चेन में। अप्रॉक्स टेन थर्टी में ये लोग वहाँ पहुंच जाते हैं। एंड वहाँ पर अगर आपको याद होगा तो वहाँ पर ऑथर पूरी रात सो नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको साइनस हो गया था, वहाँ पर बहुत कम ऑक्सीजन था एंड ठंड भी बहुत था, जिसके कारण पूरी रात उनको नींद नहीं आती है। और अगले सुबह जो उनके गाइड है सीजन, उनको डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। तो फिर जब उनको मेडिसिन मिलता है तो उस मेडिसिन को कंज्यूम करते हैं और फिर वो ठीक हो जाते हैं। एंड देन फिर वो अगली रात आराम से सो पाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अगले दिन सीतन भी उनको छोड़ के चले जाते हैं क्योंकि वो एक लोकल गाइड होते हैं और उनको अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए दूसरे कस्टमर्स को भी तो देखना होता है। तो वो फिर दूसरे ट्रैवलर्स को, दूसरे टूरिस्ट को वापस पिक करने चले जाते हैं। तो अब वो अकेले बचते हैं। फिर वो हमें दार्चन के बारे में बताते हैं कि वो जगह बिल्कुल बकवास है, वहाँ पर ना ही प्रॉपर शॉप्स है, ना ही यहाँ के लोग ढंग से है और यहाँ पर उनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, उनका एक्सपीरियंस बहुत खराब होता है उस जगह को लेके। एंड अब वहाँ पर वो खुद से क्वेश्चन करने लगते हैं कि क्या वो अपना जो जर्नी है वो अकेले कंप्लीट कर पाएंगे या फिर नहीं, क्योंकि मेरे को यहाँ पर तब आना चाहिए जब बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं, बट यहाँ पर मैं ऑफ सीजन आ गया हूँ और यहाँ पर उतने सारे लोग नहीं है। तो ये काफी ज्यादा लोनली फील करते हैं और फिर ये जाते हैं कॉफी पीने एक नॉर्मल कॉफी के दुकान में। एंड जब वो उस कॉफी के दुकान में, आई मीन कैफे में होते हैं, तब वो वहाँ पर न्यूज़पेपर पढ़ रहे होते हैं। एंड फिर उन्होंने नोटिस किया कि उनके सामने एक जो आदमी है वो आके खड़ा होता है जिसका नाम होता है नोरबू। तो फिर इन्हें ऐसा लगता है कि अगर उससे वो बात करेंगे तो ऐसा हो सकता है कि वो दोनों साथ में उस जर्नी को कंप्लीट करें, उनको एक पार्टनर मिल जाए जिससे से होगा क्या, वो लोनली फील नहीं करेंगे। तो फिर वो बात करते हैं नोरबू से। तो नोरबू वहाँ पर क्यों आया था, वो आया था बेसिकली एक रिसर्च वर्क के कारण। एंड वो रिसर्च वर्क किसका था, वो था बीजिंग यूनिवर्सिटी का। एंड इनका जो टॉपिक था वो था लेक मानसरोवर और माउंट कैलाश की स्पिरिचुअलिटी, जो मैजिक होता है उसके बारे में। देन फिर जब इन्होंने आपस में बात किया तो इनको लगता है कि हाँ अब ये म्यूचुअली इस जर्नी को कंप्लीट कर पाएंगे। ऑथर को भी अच्छा लगता है क्योंकि वो अकेले पड़ गए थे और उनको भी किसी का साथ चाहिए था। तो फिर दोनों एक साथ जर्नी पे जाते हैं, उसे कंप्लीट भी करते हैं। एंड हमारे जो ऑथर है उन्होंने जो डिसाइड किया था वो कोरा परफॉर्म करेंगे, तो वो कोरा को परफॉर्म करते हैं। एंड वहीं नोरबू जिनको रिचुअल तो परफॉर्म नहीं करना था बट उन पे रिसर्च करना था, उसके बारे में लिखना था, तो वो भी आराम से उस काम को करते हैं। तो यही था आज का हमारा चैप्टर। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। एंड अगर आया है तो एक लाइक तो कर देना। एंड इसी तरह की दूसरी class 11 की एक्सप्लेनेशन वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
तो उसे भी देख लेना, पसंद आए तो सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.